आज के इस वीडियो में हम दो बात करेंगे मैट्रिक्स आवियू चैप्टर 3 क्लास्टॉल मैट पर इसे समझने के लिए थोड़े सी कुछ एक्जामपल लेकर समझते हैं तो देखिए जैसे मैं आपसे कहूं कि मेरे पास या आपके पास आपके पास या किसी का नाम लेकर जैसे राम के पास 15 किताबे तो आपको मैट्रिक्स में इसे बस इस बॉक्स के साथ ऐसे रहते हैं मैं आपसे कहूं राम के पास 15 किताबे और 15 किताबे और 10 कापिया तो 15 और 10 आप ऐसे लिख सकते हैं या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं 15 और 10 ये इसे रो कहते हैं इसे कालम कहते हैं और सुझते हैं जैसे तीन फ्रेंड है राम श्याम और मोहन इन तीनों के पास क्या-क्या देखिए किताबे राम किताबे किताबे और काउंपी राम के पास कितने थी 15 किताबे और 10 काउंपीया श्याम के पास 20 किताबे और 20 काउंपीया इसके पास 5 किताबे और 10 काउंपीया ये इंफॉर्मेशन आपको गोशन में दी गए इसको मैट्रिक्स में लिखना तो आप कैसे लिख चाहें तो आप इस फार्वेट का यूज़ करें चाहें इस फार्वेट का यूज़ करते हैं तो कैसे हो जाएगा देखें 15, 10, 20, 25 और 5 और 10 अगर आप इस फार्वेट का यूज़ करते हैं तो कैसे हो जाएगा 15, 20 और 5 और कौन पिया है एक तब 10, 25 और 10 ये ये मैट्रिक्स को लिखने का तरीका है अब हम लोग जानेंगे कि मैट्रिक्स है क्या, मैट्रिक्स का यूज क्या है, सबसे पहले हम NCRT बावा से इसके यूज के बारे में पढ़ते हैं, देखिए चैप्टर के स्टार्टिंग पर इंट्रोडक्शन में दिया हुआ है रैकिर समीकरणों के निकायों को हल करने के लिए संचिप तता सरल विद्याप प्राप्त करने के प्रयास के परणाम सुरू आव्यों की संकल्पना का विपकास हुआ रैकिर की समीकरणों जो linear equations होते हैं, उनको solve करने के लिए तो • इसका use होता ही होता और और साथी साथ आवियू को केवल रहकित समय करनों को प्रकट करने के लिए ही नहीं बलकि आवियू की उप्योगता इससे कहीं अधिक भी है इसमें बताया कि इसकी उप्योगता और भी अधिक है कहा कहा है आवियु संकेतन तता संक्रियाओं का प्रयोग बैक्टिगत कम्यूटर के एलेक्टानिक इस्प्रेट सीट प्रोग्रामों में किया जाता है साथी साथ जिसका प्रयोग क्रमशाह वाडे जितता विज्ञान के छेत्रों में होता है जैसे बजट बनाने में विक्रेब बाहिर वेशन विक्रेब बाहिर वेशन क्या है सेल्स प्रोजेक्शन सेल्स का जो पूरा डाटा बनता है सेल्स प्रोजेक्शन में लागत आगलंग कॉस्ट इस्टिमेशन में फिर इसके बाद किसी प्रियोग के परदामों का विसलेशन आ आपको ये बार समझ नहीं, जिसमें कोई डाटा दिया गया है, उसंदेन डाटा का एनल्रिक करना है तो मेर्किक्स का इंज होता है, आपको ये समझ गया है, ये क्या है ? ये इसके Sthombальные, ये क्या है ? 217 livre और ये क्या है ? रो 15 Livy ? ये क्या है ? ये 15 संब्डी और ये से क्या बोलते हैं हम लोग, इस थंब बोलते हैं, इस थंब, इसमें देखिए कितनी रो हैं, दो रो, इसमें कितनी रो हैं, एक, दो, तीन रो हैं, और इस थंब कितने हैं, ये, एक, दो, कॉलम कितने हैं, दो, ये आपके कॉलम हुए हैं, और ये इसमें रो, इसमें ब इस matrix को हमों इसकी code की बात करेंगे, इसकी code क्या है, ये, इसमें कितनी रों है, तीन रों, तो तीन उड़े दो, आविव की code ही, ये तीन बाइद दो की matrix है, ये कितने की है, ये दो बाइद तीन की matrix है, ये आप से question पूछा जाएगा, matrix दे दी जाएगी, बर पूछे का serum पूछा हita के norm रहेंगे, जितनी रों है और जितने कालब है जैसे, तीन बाइद दीन की matrix है, तो कैसी होगी, तीन कालब होंगे, तीन रों होगे, एक डो, तीन, 4,5,6,7,8,9, ये 3 बाइद दीन की matrix है, जिसमें 3 कालब है, 3 भों है, यानि कि 3 स्णम है, और तीन पंदियां Oh कि अब इसके बाद करने वाले में आव़ियों के प्रागान के प्रागे सबसे पहला इस तमभागे वियुक्त काण मैं रिवी इस किया जिस मैंसे सिर्फ एक कॉल्म जिसमें इन कॉलम हो वन टू थी यह इस प्रकार की मैट्रिक्स है इस तब मैट्रिक्स कहलाते हैं पंगति आवे हूं रो मैट्रिक्स जिस मैट्रिक्स में सिर्फ एक रो जिस मैट्रिक्स में क्या हो सिर्फ एक रो वन टू थी यह और ना कॉलम हो ना रो वो सिर्फ एक रो वर खब आवियो, This square matters, this wise matrix . जिसी रो और कॉलम की संख्या समाम , रो और कालम पंपी और RAM वू की संख्या समाम जैसे 2 2 कॉलम हूँ, ≦ 2 ही कॉलम हूँ, 3 4 यह है , तो इस में लेकिए 2 रो हैं , और 2 कॉलम है यह 3 by 3 की भी हो सकती है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 यह matrix कैसी हो गए वर्ग आविए इसको है matrix विकार नाविए क्या होता है ऐसी matrix जिसमें अब जैसे यह है यह 3 by 3 की matrix है जिसमें diagonal के अतरिक और आयो शुल्यू जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब इसमें क्या हो सिर्फ यह 0, 0, 0 और यह 0, यह भी 0, यह भी जुल्यू क्या मतलब समझें जिसमें diagonal element यह इसके जो अंदर लिखे हुए यह इसके element है आयो यहां diagonal element को छोड़कर सब सूनू अधिस आव्यू क्या है अधिस आव्यू ऐसी matrix है ऐसे विकान आव्यू जिनके diagonal element सेम हो मतलब विकान आव्यू के element सेम यानि कि जैसे यह दिया है 1, 5, 9 तो यहाँ पर सेम element आदे है कैसे 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1 यहां 1 नहीं दिया मैंने और आप 2 भी ले सकते है 3 भी ले सकते है 4 भी ले सकते है मतलब कोई भी element हो लेकिन हो सेम होने चाहिए तीनों और विकान आव्यू क्या होता है जिसमें सिर्फ diagonal element हो विकान आव्यू हो तत्समक आव्यूं यानि कि identity matrix identity matrix ऐसी matrix होती है जिसके diagonal element क्या हो हो वो a को होना चाहिए diagonal element के place पर सिर्फ a को a तो है तभी वो तक्समक आव्यू होगा सूने आव्यूं ऐसी matrix जिसके सभी element सूने हो 0 यदि सभी element में 0 है तो आपकी सूने matrix हो आव्यू की समानता equality of matrices क्या है यदि कोई matrix a equal to aij और b equal to bij है तो यह कब समान होंगी यदि इनकी 40 समान हो जैसे यह 2 by 2 की matrix है तो यह भी 2 by 2 की होनी चाहिए यदि यह 3 by 2 की है तो यह भी 3 by 2 की होनी चाहिए मतलब नहीं समझें मतलब यदि यह जो matrix है वो यदि 1 2 और 3 4 यह 2 by 2 की तो b b क्या होनी चाहिए 2 by 2 की होनी चाहिए यानि कि 5,6,7,8 यह दिखिए यह 2 by 2 की दूसरी condition क्या है एक का प्रतेक अवयो भी के संगत अवयो के समान मतलब इसका जो element है इसके संगत अवयो के समान होना चाहिए जैसे यह 1 है तो यहां पर भी क्या होना चाहिए एक होना चाहिए यहां 2 है तो यहां भी क्या होना चाहिए यहां 3 है तो यहां 3 और यहां 4 है तो यहां भी 4 होना चाहिए यह matrix होने की 2 condition तो आप कह सकते हैं matrix A equal to matrix B कोई एक एक्जाम पर दूसरा नहीं कर समझते हैं जैसे कोई matrix है 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये matrix है तो इसके एकपल कोई दूसरी matrix तभी हो सकती है जब 3, 4, 5, 6, 7, 8 ये दिया तो ये समान और यहीं पर अगर 6 कि जग़ा आठ दे दिया गया और यहाँ पर साथ हो गया तो ये matrix के समान नहीं हो matrix के समान होने के ये कि क्या चाहिए उसके संकत एइलिमेंट इकपल हो और दोनों सेम पोड़ी ही दोनों समान कोड़ी होंगी तभी हो इकपल होंगी और दूसरी कंडिशन है कि उनके संगत अवरावा कुनी चाहिए इसे सांगेती रूप से इस परदर्सित करते हैं अब हम लोग चलेंगे एक्सरसाइज की पोश्चनों पर